गाइस, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने ही चैनल Fantasy Buzz पे। हम यहाँ बात करने वाले हैं West Indies versus South Africa के बीच में जो थर्ड और आखिरी टी ट्वेंटी खेला जाने वाला है फुल प्रीव्यू के साथ। मोस्ट प्रोबेबली इस मैच में वेस्ट इंडीज़ एक्सपेरिमेंट कर सकती है, तो वेस्ट इंडीज़ के अदर प्लेयर्स के बारे में भी आपको पता होना चाहिए। सारी चीज़ें इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं, बस आपको ये वीडियो पूरा देखना है विदाउट स्किप किए, अगर आप खुद से अपनी एक बेहतर फैंटेसी टीम बनाना चाहते हो तो। ये जो मैच है वो खेला जाएगा उसी ग्राउंड पर जहाँ पर पिछले दो मैच हुए हैं, त्रिनिडाड के विकेट पर। अगर हम बात करें तो ये जो विकेट है ना, देखो वैसे तो वर्ल्ड कप में ये विकेट थोड़ा अनप्लेबल सा हो गया था, लेकिन उसके बाद जब आईसीसी की क्लास लगी तो ये जो विकेट है वो थोड़ा सा ऐसा बनाया गया कि यहाँ पर बैटर्स को अच्छा खेलने मिले। और लास्ट दो मैचेस में आपको देखने में मिला, वहाँ साउथ अफ्रीका ने 174 बनाया, वेस्ट इंडीज़ ने चेज किया, यहाँ वेस्ट इंडीज़ ने 179 किया। थोड़ा सा बैटर्स के लिए अच्छा ये विकेट अभी के लिए नज़र आ रहा है। फर्स्ट मैच में स्पिन को एक, पेसर्स को नौ, सेकंड मैच में स्पिन को तीन, पेसर्स को तेरह विकेट मिले। तो पेसर्स ने थोड़ा एडवांटेज लिया है इन कंपेयर टू स्पिनर, और बाकी बैटर्स ने एक्स्ट्रा एडवांटेज लिया है, ये ध्यान रखना। तो ये पिच अभी इस तरीके का ही बिहेवियर मान के चलो। अगर आफ्टर टॉस कोई पिच से रिलेटेड न्यूज़ आती है, मैं आपको डेफिनेटली टेलीग्राम पे कन्वे कर दूंगा, बिल्कुल फ्री है। टेलीग्राम और व्हाट्सएप दोनों चैनल पे जुड़ जाओ, क्योंकि मे, मे भी आने वाले टाइम में शायद टेलीग्राम बैन हो सकता है। तो आपको हमारे डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन में, कमेंट सेक्शन में ना मोर वाले सेक्शन पे भी क्लिक कर लेना, वहाँ पर आपको टेलीग्राम और व्हाट्सएप दोनों चैनल का लिंक मिल जाएगा। दोनों पे एक्टिव रहो, दोनों पे आपको अपडेट मिलेगी। लेकिन एक चीज़ ध्यान रहे कि बैकअप के लिए व्हाट्सएप चैनल जरूर ज्वाइन करके रखना, ठीक है। फ्री है बिल्कुल, तो किस चीज़ की दिक्कत है। ये दोनों टीम का बैटिंग बॉलिंग स्टाइल है। वेस्ट इंडीज़ की टीम में तीन लेफ्ट हैंडर है, वो दोनों मैच जीत रहे हैं। यहाँ पर अब यह देखोगे तो मैक्सिमम राइट हैंडर है। यहाँ पर जो ऑफ ब्रेक स्पिनर है वो एदेन मार्करम है, वहाँ पर ऑफ ब्रेक स्पिनर जो है रास्टन चेज है, बट यहाँ पर मैक्सिमम राइट हैंडर्स है, left arm orthodox Akeal Hosein और जी मोटी है। वेस्ट इंडीज़ की प्लेइंग इलेवन की बात करते हैं, वैसे इनकी प्लेइंग इलेवन में चेंजेस हो सकते हैं, अभी हम और प्लेयर्स के बारे में भी जान लेंगे, बट इंपॉर्टेंट प्लेयर्स कौन है इनके? Shai Hope, Nicholas Pooran, Roston Chase, Seifert, G Motie और फोर्ड, ये इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर्स है। फॉर्म देखोगे, अथनाजे ने दोनों मैच में अच्छा किया है, से होप ने भी अच्छा किया है, पूरन ने भी अच्छा किया है, लास्ट मैच में उन्नीस पे आउट हुए, रास्टन चेस फ्लॉप हुए हैं, पॉवेल ने एक मैच में अच्छा किया, रदरफोर्ड ने अच्छा किया, सेफर्ट ने अच्छा किया है, अकील हुसैन ने अच्छा किया है, फोर्ड ने अच्छा किया और जोसेफ ने भी काफ़ी अच्छा किया है। मोटी थोड़ा फ्लॉप हुए हैं। इनकी टीम से जो इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हैं उनके नाम के आगे निशान लगा दिया है। इनकी टीम के ये पांच गेंदबाज हैं जो मोस्टली आपको गेंदबाजी करते हुए दिखेंगे। रास्टन चेज वैसे एक एक ओवर कर रहे हैं, अगर आप देखोगे यहाँ पर तो एक एक ओवर ही किया, महंगे साबित हुए हैं। हो सकता है अगर इनमें से कोई महंगा साबित हो तो ये ओवर डालें, अदरवाइज ना डालें। और अगर सामने लेफ्ट हैंडर बढ़ जाते हैं तो शायद रास्टन चेज के ओवर बढ़ जाएंगे। अब इनकी टीम से मस्ट पिक कौन कौन है, देखो मेरे अकॉर्डिंग एक एम फोर्ड हो गए, आर सेफर्ड और निकोलस पूरन और से होप को ले लो, ये चार आपके लिए इस टीम से इंपॉर्टेंट पिक्स हो गए। इसके अलावा समर जोसेफ भी इंपॉर्टेंट रहेंगे वैसे तो, specially in first inning, second inning में भी लेके जा सकते हो। जी मोटी, इनकी इंपॉर्टेंस, अकील हुसैन की इंपॉर्टेंस, रास्टन चेस की इंपॉर्टेंस, अथनाजे की इंपॉर्टेंस कब कैसे बढ़ेगी इन चार प्लेयर के अलावा आपको और और कौन से प्लेयर इस टीम से लेने हैं, नंबर्स देखेंगे, सारे प्लेयर्स की स्ट्रेंथ वीकनेस देखेंगे, एनालिसिस करेंगे, समझेंगे कौन सा प्लेयर किस इनिंग में ज़्यादा बेटर है, आगे सारी चीज़ें यही समझेंगे। बट ये चार प्लेयर आपकी बेस टीम में हो गए। अब एक चीज़ देखो, इनके जो पावर प्ले के गेंदबाज अकील हुसैन, फोर्ट, रास्टन चेस, डेथ में सेफर्ड और जोसेफ हैं। अब मान लो इनकी टीम में से कोई ऐसे प्लेयर्स खेल जाते हैं जो अभी तक नहीं खेले, जैसे जॉनसन चार्ल्स, तो इनका रिकॉर्ड तेईस का एवरेज है, एक सौ इकतीस का स्ट्राइक रेट है, ये रिसेंट फॉर्म है, चौवालीस, तैंतालीस, अड़तीस, पाँच में से तीन मैच में अच्छा स्कोर आया है। बैटिंग में से मान लो सेमरन हिटमायर को खिला देते हैं तो इनका स्टैट्स देखो। ऑलराउंडर में से अगर ये फैबियन अलन को खिलाते हैं तो पंद्रह का एवरेज, एक सौ पैंतीस का स्ट्राइक रेट, सैंतीस मैच में से बत्तीस इनिंग में बॉलिंग डाली है, चौबीस विकेट है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर आओगे तो ओबेद मकोय यदि खेलते हैं, इनका रिसेंट फॉर्म है, तीन मैच में विकेटलेस, तीन तीन विकेट है यहाँ पर और छत्तीस इनिंग में उनचास विकेट है। तो इस तरीके से आपको हर एक प्लेयर का स्टैट्स देखते हुए चलना है, ये प्लेयर्स खेल सकते हैं, ठीक है। तो आगे हम इनके बारे में और भी चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं। उसके अलावा टेलीग्राम से नहीं जुड़े तो जुड़ जाओ, देखो इंपॉर्टेंट है, आफ्टर टॉस की अपडेट वहीं दी जाती है। और एक चीज़ जो मैंने आपको बताया, व्हाट्सएप चैनल पे भी जुड़ जाना, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ही लिंक मिल जाएगा और कमेंट सेक्शन में भी। क्यों? क्योंकि आने वाले टाइम में शायद टेलीग्राम बैन हो जाए, हो सकता है, अभी श्योरिटी नहीं है, ठीक है। तो मैं बैकअप के लिए आपको व्हाट्सएप चैनल का लिंक भी नीचे दे दिया हूँ, वहाँ से जुड़ जाना। क्यों? क्योंकि व्हाट्सएप चैनल भी तो फ्री है ना, सेम Telegram channel जैसा है, फॉलो करना है वहाँ पे, टेलीग्राम पे ज्वाइन होना है, वहाँ फॉलो करना है, बस ये डिफरेंस है, बाकी फ्री है और ऑलवेज फ्री रहेगा। इसके अलावा अगर आप Honest11 पे खेलना स्टार्ट नहीं किए हो तो कर दो, क्योंकि No TDS No GST, जबकि अदर ऐप्स पे आपका टीडीएस भी लगता है, जीएसटी भी लगता है, वो आप बचा सकते हो। प्लस यहाँ पर अगर आप हमारे साइन अप, हमारे लिंक से साइन अप करते हो, Fantasy Buzz के लिंक से साइन अप करते हो, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया है, तो आपको और बेनिफिट्स मिलेंगे। टीडीएस से तो बचोगे आप, साथ ही साथ आपको डिपॉजिट ऑफर मिलेगा। फर्स्ट डिपॉजिट आप सौ से लेके एक लाख के बीच में कोई भी अमाउंट डिपॉजिट करो, ten percent extra real cash मिलेगा, जो हंड्रेड परसेंट यूजेबल है कोई भी कॉन्टेस्ट में। जैसे हज़ार रुपये डिपॉजिट किया तो ग्यारह सौ मिलेंगे, जो सौ रुपये एक्स्ट्रा मिलेंगे वो हंड्रेड परसेंट यूजेबल रहेगा कोई भी कॉन्टेस्ट में। साथ ही साथ अगर आप अपना विनिंग को वापस से डिपॉजिट में ट्रांसफ़र करते हो ना, तो वहाँ पर भी आपको फाइव परसेंट का एक्स्ट्रा रियल कैश मिलेगा। न्यू प्लेटफॉर्म है, ग्रैंड लीग जीतने के चांसेस बहुत ज़्यादा है, एंट्री फीस बहुत कम है, तो किस बात की देरी है? वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाके साइन अप करो। मैंने खुद इस पर खेलना स्टार्ट किया, मैं आपको टेलीग्राम पर रिजल्ट शेयर करता रहता हूँ, तो जाओ वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन में लिंक मिलेगा Honest11 का, जाके साइन अप कर लो। अब देखो साउथ अफ्रीका की प्लेइंग इलेवन की बात करते हैं। इनके जो इंपॉर्टेंट प्लेयर है Reeza Hendricks, Aiden Markram, T Stubbs, RV Dussey, Lizaad Williams और ए बार्टमैन। फॉर्म देखोगे, रीजा हेंड्रिक्स ने एक मैच में अच्छा किया, फ्लॉप रहे रिकल्टन, मार्करम भी फ्लॉप रहे हैं, दोनों मैच में टी स्टब्स ने थोड़ा बेहतर किया है, आरवी डूसे फ्लॉप चल रहे हैं और लंबे समय से फ्लॉप चल रहे हैं, पी क्रूगर ने अच्छा किया है, पैट्रिक क्रूगर ने एक मैच में बल्ले से तो एक मैच में गेंद से। फॉर्टन खराब परफॉर्मेंस, लिजार्ड विलियम्स ने तीन विकेट, मफाका खराब परफॉर्मेंस, बार्टमैन ने थोड़ा ठीक किया। अब इनकी टीम से मस्ट पिक की बात करें, तो मेरे अकॉर्डिंग एक हो जाएंगे एदन मार्करम, दूसरे ट्रिस्टन स्टब्स, तीसरे बार्टमैन, ये तीन, ठीक है। वहाँ से चार और यहाँ से तीन, ये सात प्लेयर आपकी टीम के मस्ट है पिक। बेस्ट टीम होगी स्मॉल लीग की। बाकी लिजार्ड विलियम्स, रिजा हेंड्रिक्स, रिकल्टन या आरवी डूसे या क्रूगर, ये लोग कब इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे आगे हम लोग यही चीज़ समझते हैं, ठीक है। इनके नंबर्स देखते हुए एनालिसिस देखेंगे, स्ट्रेंथ वीकनेस देखेंगे। पावर प्ले के गेंदबाज लिजार्ड विलियम्स, फर्टन, मफाका, डेथ में बार्टमैन, लिजार्ड विलियम्स और मफाका हैं। इनकी टीम से ये छः गेंदबाज है जिसमें मार्करम बॉलिंग शेयर करते हैं और पैट्रिक क्रूगर। बाकी के जो चार गेंदबाज है ठीक ठाक ओवर गेंदबाजी करते हैं अनटिल एंड अनलेस कि अब महंगे साबित ना हो, ठीक है। इसके अलावा ये इनके बेंच प्लेयर्स हैं और ये इनके प्लेयर वाइज स्टेट्स। मान लो अगर इनके कोई न्यू प्लेयर खेलते हैं ना तो उस पर नज़र रखना, जैसे जेसन स्मिथ यदि खेलते हैं, right hand batter, right arm fast medium गेंदबाज, उनतीस का एवरेज है डोमेस्टिकली, एक सौ तेईस का स्ट्राइक रेट, 79 मैच में केवल चार बार पचास है, 79 मैच की 32 इनिंग्स में 30 विकेट्स भी है। यहाँ पे विहान मुल्डर यदि खेलते हैं तो 19 का एवरेज है, आठ मैच में पाँच विकेट है। इसके बाद यहाँ पर आ जाओ बॉलिंग से, आ, तो नगीडी यदि खेलते हैं तो बयालीस इनिंग में बासठ विकेट है। यहाँ पर अगर आप देखोगे, हाँ तो बाकी तो सब खेल ही रहे हैं, ठीक है, देख लो, बाकी आगे डिस्कस करेंगे हर एक प्लेयर का डिटेल्ड एनालिसिस। दोनों टीमों के बीच में 25 बार मैचेस हुए हैं, वेस्ट इंडीज़ ने 13 बार, साउथ अफ्रीका ने 12 बार, रैंकिंग्स ऑलमोस्ट सिमिलर है। ये रहा है head to head venue record, ये वेस्ट इंडीज़ के प्लेयर्स का हेड टू हेड रिकॉर्ड है, यानी अगेंस्ट साउथ अफ्रीका जब भी खेलते हैं इनके प्लेयर्स तो हेड टू हेड रिकॉर्ड, और ये वेन्यू रिकॉर्ड यानी इस विकेट पे जब भी खेलते हैं। तो ये वेस्ट इंडीज़ के प्लेयर्स का जॉनसन चार्ल्स यदि खेलते हैं तो हेड टू हेड भी बढ़िया है, छत्तीस का वेन्यू भी बढ़िया है, उनतीस का एवरेज है। सेहोप का तीस का एवरेज है अगेंस्ट दिस टीम, इस वेन्यू पे इक्कीस का एवरेज है। पॉवेल का पच्चीस का एवरेज है अगेंस्ट दिस टीम, इस वेन्यू पे पंद्रह का एवरेज है। हिटमायर का रिकॉर्ड थोड़ा एवरेज है अगेंस्ट साउथ अफ्रीका, इस वेन्यू पे तैंतीस का है। रदरफोर्ड भी एवरेज रिकॉर्ड है अगेंस्ट साउथ अफ्रीका, लेकिन इस वेन्यू पे चौवन का एवरेज है। अथनाजे थर्टी सेवन का एवरेज है अगेंस्ट साउथ अफ्रीका, थर्टी फोर का एवरेज है इस विकेट पर। रास्टन चेस फिफ्टी सेवन का एवरेज है अगेंस्ट साउथ अफ्रीका, इस विकेट पर तीस का एवरेज है और ग्यारह मैच में चौदह विकेट भी है, ठीक है। रोमारियो शेफर्ड बासठ का एवरेज है अगेंस्ट साउथ अफ्रीका, छः मैच में छः विकेट, इस विकेट पे पाँच का एवरेज है और नौ मैच में आठ विकेट है। जी मोटी छः मैच में नौ विकेट, पाँच मैच में सात इस वेन्यू पे, ये इस टीम के अगेंस्ट है। समर जोसेफ पाँच मैच में आठ अगेंस्ट साउथ अफ्रीका, दो मैच में पाँच इस विकेट पर। तो इस तरीके से आपको इनका रिकॉर्ड दिखेगा। उसके बाद अब वैसे ही साउथ अफ्रीका के प्लेयर्स का रिकॉर्ड है अगेंस्ट वेस्ट इंडीज़, यानी हेड टू हेड, यानी जब भी इस टीम के अगेंस्ट खेलें, और वेन्यू यानी इस विकेट पर। तो देखो रिजा हेंड्रिक्स बत्तीस का एवरेज है अगेंस्ट वेस्ट इंडीज़, 29 आरवी डूसे और टी स्टब्स चौवालीस, तैंतालीस का एवरेज है मार्करम, नगेडी आठ मैच में नौ और बार्टमैन तीन मैच में छः अगेंस्ट वेस्ट इंडीज़, क्रूगर तैंतीस का एवरेज और तीन मैच में दो wicket against West Indies. Venue यही जो, जो लास्ट दो मैच हुए हैं ना, वही रिकॉर्ड वेन्यू बन गया, क्योंकि इनके प्लेयर्स ना मोस्टली इस विकेट पे खेले नहीं थे, बट लास्ट दो मैच जो खेले वही रिकॉर्ड वेन्यू रिकॉर्ड बन गया, ठीक है।
थोड़ा प्लेयर बैटल देख लेते हैं। यहाँ पे एन पूरन को लिजार्ड विलियम्स ने पाँच गेंदों में दो बार आउट किया है, बाकी सब एक एक बार आउट हुए हैं, उससे कुछ खास कंक्लूजन निकलेगा नहीं। यहाँ पर आओ तो रीजा हेंड्रिक्स को समर जोसेफ ने दो बार, रोमारियो शेफर्ड ने दो बार, ओबेद मकोई ने दो बार। तो रीजा हेंड्रिक्स भयंकर स्ट्रगल कर रहे हैं। रिकल्टन ओबेद मकोई से दो बार आउट हुए हैं चौदह गेंदों में, मार्करम रोमारियो शेफर्ड से बयालीस गेंदों में तीन बार। तो मार्करम को थोड़ा सा बचना पड़ेगा, हालांकि रन भी उन्होंने किए हैं। आरबी डूसे मकोई के सामने दो बार, डोनोवन फरेरा अकील हुसैन के सामने दो बार। अब यहाँ पे यदि मकॉय खेलते हैं तो मकॉय का यहाँ पे रिकॉर्ड अच्छा है, यहाँ पे रिकॉर्ड अच्छा है, यहाँ पे एक बार आउट किया है, यहाँ पर भी दो बार आउट किया है। तो ध्यान रखना McCoy is very important pick if he playing. अब हम चलते हैं टीम सिलेक्शन की तरफ। टीम सेक्शन की बात करते हैं, लेकिन उससे पहले देखो यार, अगर आपको लगता है ना कि वीडियो इन्फॉर्मेटिव है, आपने कुछ सीखा है, आपको अच्छी गाइडेंस मिली है, ठीक है, तो जेनुअनली मैं एक बात कहता हूँ, लाइक कर दिया करो। कुछ मिलता नहीं है या आपका कुछ जाता नहीं है लाइक करने से, मुझे बस मोटिवेशन मिल जाएगा और ऐसी वीडियोस बनाने के लिए, क्योंकि मुझे ऐसा लगेगा कि मेरे एफर्ट के आप लोग, मेरे एफर्ट को आप लोग अप्रिशिएट कर रहे हो। और अगर आपको लगता है कि कुछ इंप्रूवमेंट की नीड है तो कमेंट सेक्शन खुला हुआ है यार, फीडबैक दे सकते हो, लेकिन एटलीस्ट अप्रिशिएट करो अगर थोड़ा सा भी आपको इन्फॉर्मेशन मिल रहा है या आपको सीख रहे हो तो। बस यही चीज़ है। बाकी अपने दोस्तों के पास शेयर कर दो ताकि वो लोग फ्रॉड से बच जाए और उनके पास जेन्युइन इन्फॉर्मेशन पहुँचे जिससे वो फैंटेसी खेलना सीख सके, ठीक है। तो शेयर भी कर देना। बाकी इतनी हेल्प चाहिए। अगर मेरी वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगती है, मुझे कुछ आप रिवॉर्ड देना चाहते हो तो ये रिवॉर्ड दे सकते हो। बाकी विकेट कीपिंग से पूरन को लिया अपनी टीम से, कीपिंग भी कर रहे हैं, must have pick captaincy material से होप। रिसेंट टाइम्स में इनका काफ़ी अच्छा एक वो देखने मिला है कि टी ट्वेंटी फॉर्मेट में भी इन्होंने अपना एक ऑरा बना लिया जैसे ओडीआई में था। तो कंसिस्टेंटली स्कोरिंग करने के लिए तो वैसे भी जाने जाते थे, लेकिन टी ट्वेंटी में थोड़ा स्ट्राइक रेट को लेकर इनका इशू रहता था, बट रिसेंट टाइम्स में इन्होंने वो चीज़ें इंप्रूव की है और ऐसे प्लेयर्स से ये उम्मीद भी कर सकते हैं। तो फिलहाल के लिए लिया है जॉनसन चार्ल्स, यदि खेलते हैं तो रिकॉर्ड काफ़ी अच्छा है, रिसेंट फॉर्म भी अच्छा है, पाँच में से दो तीन मैच में अच्छा स्कोर किया है फोर्टीज़ थर्टीज़ में। लेकिन दिक्कत यह है कि प्योरली हिट और मिस टाइप के प्लेयर है, ले लिया तो अब ये मनाओ कि आउट ना हो, लेकिन इनको हर गेंद पे छक्का या चौका मारना है, तो ये कभी भी आपका जो है गेम बजा सकते हैं। That's why मैं थोड़ा सा रिस्क नहीं ले रहा हूँ। रिकल्टन वैसे काफ़ी अच्छे खिलाड़ी, काफ़ी तगड़े हिटर है, लेकिन डोमेस्टिक लेवल में और इंटरनेशनल लेवल में प्रूफ नहीं कर पाए खुद को। एक दो मैच में अच्छी पारी आई है, बट वो कंसिस्टेंसी फैक्टर मिसिंग है जो डोमेस्टिक में रहता था, तो वो चीज़ों के लिए थोड़ा सा मैंने छोड़ दिया है। लेकिन कीपिंग कर रहे हैं, टॉप ऑर्डर के बल्लेबाज हैं, मिनी जीएल में गेम चेंजर का काम कर सकते हैं। बैटिंग सेक्शन से आ, एक सेकंड, मैंने केवल और केवल ट्रिस्टन स्टब्स को लिया है क्योंकि मैन इनफॉर्म है और मोस्ट इनफॉर्म प्लेयर को ही मैंने लिया है फिलहाल के लिए। रीजा हेंड्रिक्स लंबे समय से देखो, ये वैसे तो टेक्निकली अच्छे बल्लेबाज है, लेकिन सामने वाले गेंदबाजों ने ना इनको खूब परेशान किया और इनका रिसेंट फॉर्म भी उतना अच्छा दिखा नहीं है। लास्ट मैच में 40 प्लस का स्कोर आया था, बट हर बार मैं वो उम्मीद नहीं कर रहा हूँ, हालांकि कर भी सकते हैं क्योंकि ये टेक्निकली स्ट्रांग बल्लेबाज है, बट मेरे पास ऑलराउंडर्स अच्छे हैं, बॉलर्स अच्छे हैं, तो मैंने उनको लिया है। वैसे ख़राब ऑप्शन नहीं है, डिसेंट ऑप्शन है। अथनाजे ने अच्छा किया है, लेकिन वो एक्सपीरियंस की कमी, लेकिन अब क्या है कि टीम क्या पता इनसे बॉलिंग डलवा ली, ये बॉलिंग भी डालते हैं डोमेस्टिक लेवल में खूब डाला है, लेकिन परफॉर्मेंस अच्छा है, टीम इनकी सीरीज जीत चुकी है, क्या पता बॉलिंग डाल जाए, तो मिनी जीएल में गेम चेंजर अथनाजे, ठीक है। पॉवेल हिट और मिस टाइप के खिलाड़ी हैं, ज़्यादा सजेस्ट मैं करूँगा नहीं, ग्रैंड लीग में ही ट्राई करना, इक्का दुक्का मैच में चलते हैं। आरवी डूसे का सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कंसिस्टेंट, कंसिस्टेंसी फैक्टर काफ़ी अच्छा रहता है, कंसिस्टेंसली स्कोरिंग करते हैं, टेक्निकली स्ट्रॉन्ग बल्लेबाज है, लेकिन दिक्कत क्या है, आउट ऑफ फॉर्म है, और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ अब बैटिंग भी डिमोट कर दी गई है, पाँचवें नंबर पे आ रहे हैं। अब वन डाउन आते तो मैं मस्ट पिक बोल भी देता, बट अभी थोड़ा एवरेज पिक। रदरफोर्ड नीचे आ रहे हैं, कब गेंदबाजी मिले ना मिले, और गेंदबाजी वैसे भी रेयर करते हैं, बल्लेबाजी कितनी मिले ना मिले कोई श्योर नहीं है। हिटमायर एवरेज पिक खेलेंगे भी तो जेसन स्मिथ को ग्रैंड लीग में ट्राई कर लेना, हालांकि खेलेंगे तो बॉलिंग मिलेगी कि नहीं वो कहना मुश्किल है। ऑलराउंडर से Romario Shepherd must have pick, Patrick Kruger भी एक अच्छे पिक, क्योंकि इनकी टीम का जो बैटिंग हाल है वो देख कर लग रहा है बैटिंग भी आ सकती है और बॉलिंग भी कर रहे हैं, तो ऑलराउंड एबिलिटी वाले परफॉर्मर है और इनकी टीम स्ट्रगल कर रही है तो मोस्ट प्रोबेबली इनको डुअल रोल निभाने का मौका जरूर मिलेगा। एदेन मार्करम सामने लेफ्ट हैंडर से बॉलिंग भी डाल सकते हैं, अपनी टीम के मेन ऑलराउंडर है और काफ़ी कंसिस्टेंट स्कोरर है, बस थोड़ा स्पिन को आ, खेल नहीं पाते अच्छे से, सामने दो स्पिनर है, left arm orthodox specially left arm orthodox को अच्छा नहीं खेल पाते, अकील हुसैन और जी मोटी, उनके सामने थोड़ा स्लो खेलते हैं और वो प्रेशर बनाते हैं, विकेट इनका कोई और लेके चले जाता है, वो दिक्कत है, बट बॉलिंग फैक्टर है, डेट्स वाई अच्छे पिक। रास्टन चेस को मैंने ले लिया है रिस्क पे, अगर आपको सेफ जाना है ना तो इनकी जगह पे आप जो मैंने आपको बैटिंग सेक्शन में प्लेयर्स बताए हैं यहाँ पर रीजा हेंड्रिक्स या अथनाजे, आप इनको किसी को भी लेके जा सकते हो, ठीक है। मैंने थोड़ा रिस्क लिया क्योंकि बैटर अच्छे हैं ये, बॉलिंग भले एक एक ओवर मिल रहा है बट अगर इस मैच में मिल गई बॉलिंग ना तो अच्छा कर सकते हैं, प्लस इनके पास बैटिंग फैक्टर है और बैटिंग अच्छी है इनकी, that's why. Wiaan Mulder खेलते हैं तो ज़रूर रिस्क ले लेना, वैसे डोमेस्टिक लेवल में फॉर्म अच्छा था नहीं इनका, लेकिन डिसेंट से ऑलराउंडर है। फेबियन एलन खेल जाए तो ये ऐसे ऑलराउंडर है, पॉइंट देंगे तो खूब देंगे, अदरवाइज बिल्कुल पॉइंट नहीं देंगे, तो इनको मिनी जीएल में ट्राई करना। उसके बाद बॉलिंग से समर जोसेफ फर्स्ट इनिंग की गेंदबाजी में अच्छे पिक, डेथ में आ सकते हैं, विकेट निकाल सकते हैं, अच्छी पेस है इनके पास। अकील हुसैन एक डिसेंट पिक है, रन्स भी बना लेते हैं, वैसे विकेट भी निकाल लेते हैं, लेकिन फिलहाल के लिए फर्स्ट इनिंग में मैं ज़्यादा सजेस्ट नहीं करूँगा, सेकंड इनिंग में आप लेके जा सकते हो। फर्स्ट इनिंग में भी अच्छा कर सकते हैं बट चांसेस जो है वो सेकंड इनिंग में थोड़े ज़्यादा रहते हैं। बार्टमैन को कोई भी इनिंग में लेके जाओ थोड़े रन्स पिटते हैं बट विकेट निकाल के देते हैं और देखो इंपॉर्टेंट रहेंगे, और जो एदेन मार्करम है इन पे खूब ट्रस्ट भी करते हैं, ठीक है। तो ये वाला फैक्टर है कि कप्तान अगर इन पे भरोसा दिखा रहा है तो क्रूशल ओवर इनको ही मिलेगा, तो ये वाली चीज़ है। लिजार्ड विलियम्स अगर इनकी टीम फर्स्ट गेंदबाजी करे तो आप इनको लेके जा सकते हो, नो इशू, एक अच्छे पिक रहेंगे, विकेट टेकर है, डोमेस्टिक लेवल पे खूब विकेट निकाला है। सेकंड इनिंग में आप इनको छोड़ सकते हो और इनकी जगह पे चाहो ना तो रास्टन चेज जो मैंने आपको बोला लेके जा सकते हो, या फिर आप मोटी की जगह पे इनको लेके जा सकते हो, ठीक है।
तो वो आपकी चॉइस है। मोटी के ऊपर मैंने रिस्क लिया है, विकेट टेकर है, गुच्छे में विकेट निकालने के लिए जाने जाते हैं। अकील हुसैन से ज़्यादा विकेट टेकिंग डिलीवरी जिनके पास है, बट अकील हुसैन थोड़ा ओवर हाइप्ड है क्योंकि एक्सपीरियंस उनको ज़्यादा है, हालांकि वो थोड़े रन्स भी बना लेते हैं, वो फ़ायदा। एम फोर्ट को मैं कोई भी इनिंग में कंसीडर करूंगा, विकेट टेकर है और गुच्छे में विकेट निकालने के लिए जाने जाते हैं, थोड़ी हार्ड हिटिंग भी कर लेते हैं, वो इनका एक प्लस पॉइंट है। मफाका एक एवरेज पिक रहेंगे, लेकिन फर्स्ट इनिंग में ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई करना, डेथ में आते हैं, क्या पता ले जाए गुच्छे में विकेट। इनसे वैसे मैं मिला था वो वो साउथ अफ्रीका में कौन सा एयरपोर्ट था, आ, मैं जब गया था साउथ अफ्रीका तब मैं एयरपोर्ट का नाम भी भूल गया, I think Johannesburg था, वहाँ पे मैं इनसे मिला था। बाकी बी फोर्टन थोड़े से डिसेंट पिक, विकेट टेकर तो नहीं है बट कभी कभी गुच्छे में विकेट मिल जाता है अगर स्पिन फैक्टर रहा विकेट पे तो, बट अभी है बट अभी है नहीं स्पिन फैक्टर। बाकी ये लोग खेल नहीं रहे। मकई खेलेंगे तो मस्ट पिक कोई भी नहीं, नगिडी खेलेंगे तो कोई भी नहीं, ये भी must pick. Burger first inning में ज़्यादा अच्छे पिक। अब हम चलते हैं टीम प्रीव्यू की तरफ। के लिए जो टीम हो रहा है वो इस प्रकार से है, captaincy Pooran, vice captaincy Seifert को दिया है। आप मार्करम को भी अपनी वाइस कैप्टनसी दे सकते हो। बाकी मैंने आपको बताया आप मोटी की जगह कब चेंज कर सकते हो, आप रास्टन चेज की जगह कब चेंज कर सकते हो। आप चाहो तो यहाँ पर जैसे रीजा हेंड्रिक्स या अथनाजे में से किसी को एक को लेना है, या फिर आप यहाँ पर जो है जो मैंने बताया L L L Williams, Lizaad Williams को लेके जा सकते हो, या फिर आपको अकील हुसैन को लेना है तो उनको लेके जाओ। सारी चीज़ें एक्सप्लेन करिए वीडियो में, अकॉर्डिंग टू सिचुएशन आपको टीम बनाना है। अगर ओबेद मकोई खेलते हैं तो उनका क्या रिकॉर्ड है और वो किस तरीके से इंपॉर्टेंट रहेंगे, सारी चीज़ें एक्सप्लेन करिए वीडियो में। अगर आपने पूरी वीडियो देखी और आफ्टर टॉस की अपडेट के लिए आप टेलीग्राम से और व्हाट्सएप से जुड़े हो, जिन जिनके चैनल का लिंक आपको मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन में दे दिया, जो कि जुड़ना जरूरी भी है, फ्री है बिल्कुल, वहाँ पर जुड़े हो तो आपको सारी अपडेट मिल जाएगी। प्लस यहाँ पर जो मैंने ये आपको चीज़ें बताई हैं वीडियो में, वो दोनों वो सारी चीज़ें आपने सुनी है, तो दोनों को मिक्स करो, खुद से अपनी बेहतर टीम बना पाओगे। और ये तो स्मॉल लीग की टीम है, इसे ग्रैंड लीग में मत लगाना। मान लो आपको ग्रैंड लीग की टीम से बनानी है तो Reeza Hendricks, R V Dussel, G Motie, Ryan Rickelton, Roston Chase, इनको एज प्लेयर रोटेट करो। प्लस ये जो तीन ऑप्शंस बताए इसमें से होप, रास्टन चेज और पैट्रिक क्रूगर को ऐड करो, एज कैप्टन वाइस कैप्टन इन पर रोटेट करो। अगर आपने एक सही डायरेक्शन में मैच को रीड करते हुए टीम बनाई है, रोटेशन किया और मैच उसी डायरेक्शन में जा रहा है, इसका मतलब लक ने आपका साथ दिया। और अगर आपका थोड़ा सा भी लक ने साथ दिया ना तो आप ग्रैंड लीग में भी अच्छी रैंक लेके आ पाओगे। बाकी होप करता हूँ मैंने आपको इस वीडियो से काफ़ी कुछ सिखाया होगा। यदि सीखे हो तो एक लाइक जरूर करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं अगली वीडियो में दोस्त, तब तक के लिए जय हिंद।